ज्यादा मैगी खाने से क्या होगा इस लड़के ने गलती से एपल का एरपोर्ट निगल लिया था और उसके बाद जो हुआ वो बहुत ही शोकिंग था और कैसे एक चोल ने चौकलेट की मदद से पूरा बैंग की लूट लिया और तूथपेश का कलर इतना अलग अलग क्यों होता है जाननी के लिए बने रने वीडियो के अंतर नमर्ट 20 आप इस वीडियो में देख लो कैसे एक रोकोडाइल अपनी बॉड़ी को इतना उपर उठा सकता है या कहूं फेक सकता है अपनी टेल की और से यह पानी के अंदर प्रशल बनाता है और उसी प्रशल से यह उप पर उठता है यह फंक्शन उनके शिकार करने में काफी ज्यादा काम आता है इनकी बॉडी के स्टेंज की भी दाद देनी होगी नमर्ट 19 अगर मैं आप से कहूं कि एक चोल ने चौकलेट की मदद से पूरा एक बैंक ही लूट लिया था 2006 में बेलजियम में एक आदमी था ज यह आदमी 200 करोड के हीरे लेके भाग गया आपे कह सकते हो कि चोकलेट ने इन्हें 200 करोड का नुकसान करवा दिया क्यूंकि यह चोल आज तक नहीं मिला है और खोचबिन करने पे पता चला कि वो जो चोकलेट दे रहा था वो भी चुराया हुआ था नॉमर 18 नॉर्मली जितने भी पूल होते हैं सब को ब्लू पेंट किया जाता है जिससे हमें पानी ब्लू कलर का दिखता है पर फ्लोरिडा में रहने वाले एक आदमी ने सोचा क्यों ना वो अपना पूल रेड कलर का करें हाँ आपने सही सुना और उसने पूल को रेड कलर क भी किया देखो यह कैसा लग रहा है जैसे कि यह पूल ड्राकुला का हो और यह खून है वैसे देखा जाए यह खराब तो नहीं लग रहा नमर 17 कैनेरा देश में यह इनलीकल है कि आप कॉइंस में पे करो जीहां आपने सही सुना इस देश में आप कॉइंस में थोड़ी ब आपको जेल में भी डाल सकते हैं नमर 16 लेपर्ड शार्क यह एक ऐसी शार्क है जिसे सबसे फ्रेंडली शार्क माना जाता है यह किसी भी यूमन्स पे और अपने शिकार को छोड़के किसी भी जीव पे हमला नहीं करती देखो इस शार्क की स्माइल को यह ऐसी है जो कि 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 इसी भी इंसान का दिल खुश कर दे यह शार्क हुमन के तरफ काफी अट्रक होती है और हमारे साथ खेलना भी पसंद करती है नमर 15 हाली में लियनल मेसे ने अपनी पुरानी टीम को छोड़ दिया था और यह काफी जादा रोए भी थे क्यूंकि यह कई सालों से इस तीम के थे पर यह जिस टीशु पर रोय थे और अपने आशू साफ किये थे इस टीशु पेपर को ओक्षन में डाल दिया गया है अप यचीन नहीं करोगे तो चुप पर को दो मिल्यों डॉलर में खरीदा गया है बस एक रूपे के टीशु पेपर को लोगोंने 2 मिल्यों में पर फैंस की दिवानगी पर हम क्या ही कह सकते हैं नमर्व 14 यूस आलमी के जो हैट सोर्जर्स हैं वो अपनी टी यानि की चाय जो है वो एक काफी ज्यादा स्पेशल कप में पीते हैं इस कप का प्राइज होता है 75,000 इंडियन रुपीज और ये वन टाइम यूस कप होता है ये कप में कुछ स्पेशल फीचर है एक तो ये चाय को गरम कर देता है बलाई चाय गरम हो या थंडी आपको इस कप में चाय गरमा गरम ही मिलेगी और ये इसका साइड फंक्शन है इसका में फंक्शन है फिंगर्फिंटलेस इसका अप में फिंगर्फिंट के निशान नहीं चुड़ते बलाई कितना जोल से पकड़ इस पे फिंगर्फिंट के निशान नहीं बनते चार्ल्स डाल्विन चुकि एक नेट्रेलिस थे हाँ आपने सही सुना वेल के बैकबोन से और ये कुछ ऐसी रिखती है तैवान में रहने वाले बेन हसुने गलती से उनके पास जो एपल के एरपोर्स थे उनमें से एक एरपोर्स को निगल लिया और निगलने के 9 घंटे बाद यानि कि उनके डाइजेस्टिव सिस्टम से पास होने के बाद ये एरपोर्स काम कर रहे थे ये काफ़ी शौकिंग है और उन्होंने जब बैटरी परसंटे जानने की कोशिश की तो आवाज आई 41 परसंट यानि उसमें 41 परसंट बैटरी अभी भी बाकी थी ये देखो इनके पेट में जाने वाला एरपोर्ड का एकसर नमर 11 टाइम सब कुछ चेंज कर देता है जैसे कि एक वक्त था जब विकीपिडिया ने बिटकोईन और क्रिप्टो करेंसी के बारे में इंफो देने वाले पेज निकाल दिये थे क्यूंकि उसको लगा था कि एक flop आइडिया है और इसके बारे में कौन ही जानना चाहेगा और आज ये सेम विकीपिडिया बिटकोईन और क्रिप्टो करेंसी में डोनेशन लेती है और हाली में न्यूजिलेंड दुनिया की सबसे पहली ऐसी कंटरी है जो अपने पेमेंट क्रिप्टो करेंसी से करने लगा है और यहां की कई लोगों को अब क्रिप्टो करेंसी में पेमेंट मिलना भी शुरू हो गई है और धीरे धीरे पूरे वर्ल्ड में क्रिप्टो करेंसी acceptable हो जाएगा साल 214 में नियुयोक के के एक आदमी ने USA के वर्ष्ट जेल में करी 5 महीने फेस्ट किये या कहूं बिताए वो भी बहुत छोटे से क्राइम के लिए और वो अपनी बेल बस दो डॉलर यानि की 200 रुपे दे के करवा सकता था पर उसे ये बात पता ही नहीं थी और वहां इसे काफी जाद परेशान किया जाता था क्यूंकि ये आदमें कोई फाइटर या कोई बुरा आदमी नहीं था नमर नाइन नासा ने हाली में फुल टाइम जॉब बनाई है जो काफी क्रेजी है इस डॉप का नाम है प्लैनेटरी प्रोटेक्शन ओफिसर जिसका काम होता है अर्थ को किसी भ कर रहे हैं अगर आप चाहो तो आप भी अप्लाई कर सकते हो आपको बस मैट्स और साइंस में एक अच्छी डिग्री चाहिए और थोड़े बहुत और क्वालिफिकेशन फिर आप इस जॉब को ले सकते हो जुसमें आपको काफी डिसेंड पेमेंड में मिलेगा नुमर एट तो वो थी बलिया जो कि यूपी में आती है और इंडिया के आजाद होने के पांच साल पहले हैनी कि 19 तॉकस्ट 1942 को बलिया आजाद हो गई थी और उसके करीब 5 साल बाद हमारा पूरा इंडिया आजाद हुआ आप कह सकते हो कि यह सबसे पहली सीरी थी आजादी की साल 2001 में केरडा में एक ऐसी बारिश हुए जिसे देख के आपको यकीन नहीं होगा यह दिन था जुलाई 25 का और लोग जब सुबह होटेल तो पानी भरना वहां आम बात थी और यह खाली पानी नहीं था यह पानी एकदम लाल था जैसे कि बलेड होता है और उसके इस कलर का रिजन कोई नहीं जानता और कई लोगों ने कई थियोरी सामने रखी और तो और कई सुपर स्टीश बाते में कहें पर इसका रियल इजन अब तक यानी करीब 21 साल के बाद भी अन्नून है नमर्श एक बार 2008 में पूरे सौथ आफरीका में स्नो गिरी थी और इन जिराफ और पूरी स्पीसीज में ये पहली बार बस देखे होंगे नमर्वार हाली में चाइना में दुनिया की सबसे पहले ट्रैन का डिजाइन बनाया गया है और इसकी जोड़ पे टेस्टिंग भी शुरू हो गई है ये पट्री की जगह वाइट लाइन पे होगी जिसे डिटेक्ट क की मदद से एक एंसी ट्रैन बना रहे हैं और दो हजार पचीज तक ये पूरे चाइना में फैल जाएगा नमर्फोर पॉर्ठोल्स यानि की जोड़ पे होने वाले खड़ों की दिकत इंडिया में कितनी होती है ये तो आपको पता होगा और खासकर ये सीजन यानि की कुछ सालों में ही बहुत गट्टे बन जाते हैं तो फिर उनको दस करोड का फाइन लगेगा और फ्यूचर में उन्हें रोड से इलेटर कंस्ट्रक्शन नहीं करने देंगे और उनके किसी भी फ्यूचर कंस्ट्रक्शन में भी कई फॉरे करने के बाद ही वह काम कर नमार 3, साल 2016 में एक सौसाइड बॉम्बर में अपने लैप्टॉप में बॉम्ब लगा के प्लेन में चर गया यह इंटेंशन से कि प्लेन के टेक ओफ होने के 20 मिनिट बार यह प्लेन को ब्लाश्ट कर देगा और उसने ऐसा ही किया बिलकुल 20 मिनिट के बाद उसने अपने बॉम्ब को एक्टिवेट कर दिया जिससे प्लेन में एक काफी बड़ा चियद हो गया और सप्राइजिंग बस वह बॉम्बर ही था जो कि प्लेन के बाहर उड़ गया और उसको छोड़के पूरे प्लेन में किसी को खरोच तक नहीं आये और सक्सेस्फुल लैंडिंग हो ग जैसे ज्यादा मेगी खाने से आपके पेट में दर्द होगा पाचन कमजोर हो जाएगा आप फूड को जल्दी से जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे मेगी में कई टाइप की केमिकल होते हैं मेगी में ऐसा भी एक केमिकल होता है जो आपके कैंसर होने के चांसेस बना यानि आपका फैट बर जाएगा और मोटे होने से आप कितनी सारी बीमारी के शिकार हो सकते हो यह तो आपको पता ही होगा मंद में एक दो बार मैगी खाना बुरा नहीं है पर अगर आप बेली मैगी खाओगे तो यह बहुत खतलनाग है तूथपेश का कलर इतना अलग अलग क्यों होता है अगर आप सोचे हो कि यह कलर बस लुक्स के लिए दिये जाते हैं तो आप बिलकुल गलत हो दरसल तूथपेश में कई सारी केमिकल होते हैं और अक्सर इन केमिकल को मिक्स करना सही नहीं रहता इसलिए वो इस तरीके से करता है और उन्हें मसबूत करता है और रेड कलर वाला पार्ट अक्सर माउठ फ्रेश्णिंग के लिए होता है यानि कि माउठ में ऐसी बैड जमेल को सही करता है और कई अलग-अलग कलर इन सब परपस को पूरा करते हैं और नॉर्मली तूथपेश में रेड ब्लू और आए जाते हैं इस वीडियो को शेर करना क्योंकि आप ऐसी वीडियो तो शेर कर देते हो लेकिन इंफॉर्मेटिव वीडियो को चोड़ देते हो तो इस वीडियो को अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शेर कर दीजिए वीडियो पसंद आई तो लाइक करना क्योंकि अगर झाल झाल